दोस्तों, अगर आपको तत्काल अभी पैसों की ज़रूरत है और आप कोई loan application सर्च कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे loan एप्लीकेशंस के बारे में पूरी डिटेल देने वाला हूँ जिनसे आप घर बैठे बिना income proof, बिना सैलरी स्लिप आसानी से लगभग पाँच लाख रुपए तक का जो है loan ले सकते हैं। इस वीडियो में आपको पूरी डिटेल देने वाला हूँ, इसलिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। कभी भी जब आपको इमरजेंसी में पैसों की ज़रूरत होगी, आप यहाँ पे घर बैठे इंस्टेंटली फ़ोन से बस loan ले पाएंगे। कहीं पे भी आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, कहीं पे भी आपको कोई गारंटी नहीं देने की ज़रूरत है, ना ही आपको किसी भी तरीके का एडवांस पेमेंट करना है। सो, मैं नवीन आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल MyAnswerBook में। दोस्तों, MyAnswerBook यूट्यूब channel आपको ऐसे ही फाइनेंशियल अपडेट प्रोवाइड करता है जिनकी मदद से अचानक पैसों की ज़रूरत को आप फुलफिल कर सकते हैं बस वीडियो में कुछ आसान से इंस्ट्रक्शन को फॉलो करके। तो वीडियो को बस एंड तक देखिए। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि जब भी कोई वीडियो आपके लिए इस चैनल के ऊपर नई पब्लिश हो आपको उसकी नोटिफिकेशन डायरेक्टली मिल जाए और आप उस वीडियो को इंस्टेंटली देख पाएँ। इस वीडियो को एंड तक देखना है आपको बिना स्किप किए हुए। अगर आपके पास कोई भी bank statement नहीं है, किसी भी तरीके का income proof नहीं है, ना ही आपको कोई गारंटी जो है देना है, तो ये वीडियो आपके बहुत ही ज़्यादा काम आएगी। सबसे पहले तो आपको ये लग रहा होगा कि कैसे पाँच लाख रुपए का loan बिना income proof, बिना bank statement जो है मिल जाएगा। सही बात है, बिना income proof, बिना bank statement पाँच लाख रुपए तक का loan मिलना नामुमकिन है। लेकिन यहाँ पे हम loan application की बात कर रहे हैं और आज के डेट में जैसे कि बाकी के काम हम अपने फ़ोन से, स्मार्टफोन की मदद से कुछ ही मिनटों के अंदर में एप्लीकेशन की मदद से कर सकते हैं, उसी तरीके से आप यहाँ पे इन एप्लीकेशंस का इस्तेमाल करके इंस्टेंटली loan ले सकते हैं। ऐसे बहुत सारे एन बी एफ सी लेंडर्स हैं जो डिजिटल तरीके से loan सर्व कर रहे हैं। बस उनके एप्लीकेशंस को आपको फ़ोन में इंस्टॉल करना है और आप घर बैठे कुछ आसान से स्टेप को फॉलो करके इंस्टेंटली loan ले सकते हैं। इन सभी एप्लीकेशंस के बारे में मैंने इस चैनल के ऊपर लगभग डिटेल वीडियो करी है और बहुत सारे loan एप्लीकेशंस का मैं पेमेंट प्रूफ भी मैं आपको दिखा चुका हूँ, यानी कि loan का प्रूफ भी दिखा चुका हूँ। इससे पहले इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया समझते हैं। ऐसा ना हो कि जब हम loan अप्लाई करने जाएँ तो हमारा loan मैक्सिमम टाइम रिजेक्ट हो जाए। सबसे पहला एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है आपका सिविल स्कोर। सिविल स्कोर ठीक होना चाहिए इन किसी भी loan एप्लीकेशंस में अगर आप loan अप्लाई करते हैं। आपने पहले कोई loan नहीं लिया है और आप फर्स्ट टाइम loan अप्लाई कर रहे हैं तो डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सिविल आपका कम हो सकता है लेकिन डाउन नहीं होगा, आपको यहाँ पे loan आसानी से मिल जाएगा। तो सिविल आपका इंपॉर्टेंट है, सिविल निगेटिव में नहीं होना चाहिए। दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है आपका सर्विसेबल एरिया, लेकिन यहाँ पे मैक्सिमम जो loan एप्लीकेशन है पैन इंडिया में सर्विस अपनी प्रोवाइड करते हैं। तीसरा जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो है आपका इनकम का सोर्स। भले ही आपको bank statement वगैरह अपलोड नहीं करना है, लेकिन इनकम का सोर्स होगा तभी जो है loan आपको यहाँ पे मिलता है। तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जब भी आप loan एप्लीकेशंस को अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करते हैं तो आप कुछ परमिशन अलाउ करते हैं।
हालांकि आज के डेट में बहुत सारे loan application जो N B F C registered organisation है, मैक्सिमम loan applications सभी परमिशंस नहीं लेते हैं आपसे। फिर भी 99% ऐसे loan application हैं जो फ़ोन में इंस्टॉल करते के साथ ही कॉल्स, मैसेजेस, कैमरा, स्टोरेज सभी के परमिशंस लेते हैं। वो इसलिए कि आपको लोन लिमिट प्रोवाइड कर सकें। अब ऐसा इसलिए होता है कि जब भी आप उन एप्लीकेशंस को फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करते हैं, जो भी ट्रांजेक्शन मैसेजेस होते हैं आपके फ़ोन के अंदर, उनको वो एप्लीकेशन रीड करते हैं, उसके बाद जो है आपको एक बेहतर लोन लिमिट प्रोवाइड करते हैं। इसलिए आपके पास एक इनकम सोर्स भी ज़रूरी है। अगर आपके फ़ोन में ट्रांजैक्शन मैसेजेस हैं तो आपको बेहतर लोन लिमिट आसानी से मिल जाएगी। तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है। इसके अलावा अप्लाई करने के लिए स्मार्टफोन और इंटरनेट कनेक्टिविटी होनी चाहिए। आपकी उम्र कम से कम 21 ईयर होनी चाहिए, ऑलमोस्ट 55 ईयर्स तक हैं तो आप लोन ले सकते हैं। अब इसके अलावा जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है जानने के लिए, आपको यहाँ पे maximum loan at the time नहीं मिलता है। अगर आप लोन पहली बार अप्लाई कर रहे हैं इन एप्लीकेशंस में तो आपको शुरू में कम लोन मिलता है, क्योंकि ये लोन आपको अनसिक्योर्ड प्रोवाइड करती हैं ये सभी loan applications. और जैसा कि मैं बहुत सारी अपनी वीडियो में बता चुका हूँ कि ये लगभग आपके पेमेंट बिहेवियर को देखते हुए आपकी लोन एलिजिबिलिटी यानी कि लिमिट बढ़ाती हैं। तो शुरू में छोटा लोन, रीपेमेंट जैसे जैसे आप करेंगे आपका हाइयर लोन एलिजिबिलिटी मिलती जाएगी आपको। तो ये सारी चीज़ें आप ज़रूर समझ लीजिए। इसके अलावा डॉक्यूमेंटेशन, डॉक्यूमेंटेशन में दोस्तों मैक्सिमम लोन एप्लीकेशंस में जैसा कि मैंने आपको बताया आधार, पैन कार्ड की रिक्वायरमेंट होती है। आपको बस ये दो डॉक्यूमेंट केवाईसी करने के लिए अपलोड करने होते हैं, अपनी सेल्फी देनी होती है और नैच जो कि ऑटो डेबिट के लिए होता है, ई मैंडेट के लिए उसे साइन करना होता है। एक्टिवेट करने के लिए वहाँ पे भी आपको आधार ओटीपी की रिक्वायरमेंट होती है। तो ये सारे प्रोसेस करके आप आसानी से लोन ले सकते हैं। आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, यहाँ पे ऑलरेडी आप इस आर्टिकल को देख सकते हैं। आप आधार से लोन डॉट कॉम के ऊपर जाएंगे और यहाँ पे पूरी डिटेल में जो है ऑलमोस्ट आपको पढ़ने के लिए मिल जाएगा। लेकिन मैं आपको यहाँ पे शॉर्ट करके बता देता हूँ, ऑलरेडी मैंने आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और डॉक्यूमेंटेशन के बारे में बता दी है। यहाँ पे जैसा कि आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले तो हम यहाँ पे लोन का इंटरेस्ट समझते हैं। दोस्तों यहाँ पे लोन का जो इंटरेस्ट है वो चूँकि हम अनसिक्योर्ड लोन ले रहे हैं और अनसिक्योर्ड लोन लेने में आपको थोड़ा महंगा यहाँ पे ब्याज ज़रूर देखने के लिए मिल जाएगा। loan application आपको चार्ज करती है कम से कम 18% ऑलमोस्ट। जब आपका क्रेडिट हिस्ट्री बहुत ज़्यादा बढ़िया नहीं है, पुअर है, तो आपको मैक्सिमम 36% तक भी ब्याज देना पड़ सकता है। तो इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखिएगा लोन अप्लाई करते वक्त। प्रोसेसिंग फ़ी और बाकी के चार्जेस की बात कर लूँ तो 2% का आपको यहाँ पे प्रोसेसिंग फ़ी देना होता है।
स्क्रीन के ऊपर जैसा कि देख पा रहे हैं। इसके अलावा लेट पेमेंट फ़ी वगैरह जो है सभी एप्लीकेशंस में अलग अलग एप्लीकेबल होता है। जैसा कि आपने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखा, डॉक्यूमेंटेशन देखा, अगर आप एलिजिबल हैं loan लेने के लिए तो आपको इन एप्लीकेशंस में loan अप्लाई करना चाहिए। सिंपली जाना है प्ले स्टोर के ऊपर और प्ले स्टोर के ऊपर जिन एप्लीकेशंस का मैं आपको नाम बता रहा हूँ उनको सर्च करना है। आपको एज यूजुअल एप्लीकेशंस मिल जाएंगे, बस आपको उन्हें अपने फ़ोन में इंस्टॉल करना है और loan अप्लाई करना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ जानकारी के लिए है, आपके इन्फॉर्मेशन के लिए है। किसी भी तरीके का प्रचार और प्रमोशन इन किसी भी एप्लीकेशंस का मैं यहाँ पे नहीं कर रहा हूँ। आइए वन बाई वन समझते हैं कि हमको किस एप्लीकेशन में जो है loan अप्लाई करना है और कितना तक जो है हमें loan यहाँ पे मिल सकता है। तो दोस्तों जैसा कि आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं, ये loan एप्लीकेशंस आपको प्ले स्टोर के ऊपर मिल जाएंगे। और जैसा कि देख पा रहे हैं, सबसे पहला जो loan application है वो है नावी, जो कि आपको दस हज़ार से लेकर पाँच लाख रुपए तक का loan प्रोवाइड करता है। इस देख पा रहे हैं नावी आपको तीन महीने से लेकर थर्टी सिक्स मंथ तक का टेन्योर भी प्रोवाइड करता है उस loan को रीपेमेंट करने का। दूसरा इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है वो है क्रेडिट जी, जो कि एक हज़ार से लेकर दो लाख रुपए तक का loan आपको प्रोवाइड करता है और मैक्सिमम पंद्रह महीनों के लिए टेन्योर भी प्रोवाइड करता है loan का रीपेमेंट करने के लिए। क्रेडिट बी, जो कि एवरग्रीन बहुत लंबे समय से सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, एक हज़ार से लेकर दो लाख रुपए तक का loan प्रोवाइड करता है आपको और पंद्रह महीनों का टेन्योर यहाँ पे भी आपको देखने के लिए मिल जाता है। इसके बाद स्मार्ट कॉइन, स्मार्ट कॉइन आपको चार हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपए तक का loan प्रोवाइड करता है। चौबीस महीने के लिए आपको यहाँ पे टेन्योर भी देखने के लिए मिल जाता है। इसके अलावा पेशेंस है जो कि पाँच लाख रुपए तक का loan प्रोवाइड करता है और साठ महीने का टेन्योर यहाँ पे देखने के लिए आपको मिलता है। इस loan application में मैक्सिमम आपको bank statement अपना सबमिट करना पड़ सकता है और ये loan application लगभग सभी सिटीज़ के अंदर एप्लीकेबल भी नहीं है, इनका वर्किंग सिटी भी आपको देखना होगा। इसके अलावा जो ब्रांच है बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है, पचास हज़ार का loan आपको प्रोवाइड करता है। यहाँ पे शुरू में ये loan छोटे हो सकते हैं, आपको जो टेन्योर यहाँ पे मिलता है वो बारह महीनों का देखने के लिए मिलता है। अब loan application है वह है होम क्रेडिट का भी आप एप्लीकेशन इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि दो लाख रुपए तक का loan प्रोवाइड करता है और यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ पैन कार्ड अपलोड करना पड़ता है एलिजिबिलिटी के लिए। चौबीस महीने तक का टेन्योर भी आपको देखने के लिए यहाँ पे मिल जाएगा। इसके बाद है अवेल फिनांस, जो कि पचास हज़ार रुपये का loan प्रोवाइड करता है और बारह महीनों का टेन्योर भी प्रोवाइड करता है। तो ये सभी loan application आज के डेट में एवरग्रीन है। वैसे तो बहुत सारे loan एप्लीकेशंस हैं प्ले स्टोर के ऊपर, लेकिन इन एप्लीकेशंस में अगर आप loan अप्लाई करते हैं तो आपको मैक्सिमम चांसेज है कि loan देखने के लिए मिल जाएगा। क्योंकि अब अगर आप बहुत सारे loan एप्लीकेशंस को फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करके बार बार अप्लाई कर रहे हैं तो वो आपके क्रेडिट रिक्वेस्ट में भी दिखता है, loan के क्वेरी में भी दिखता है और कहीं ना कहीं इससे भी आपका सिविल स्कोर इम्पैक्ट होता है। तो इस तरीके का जो है एक्टिविटी ना करें, कंफर्म जहाँ पे loan मिलने वाला है आपको वहाँ पे loan अप्लाई करिए। ये सभी एप्लीकेशंस आपके पेमेंट बिहेवियर के ऊपर आपको loan प्रोवाइड करती हैं। शुरू में loan यहाँ पे ज़रूर छोटा हो सकता है।
अगर आप बार बार बेस्ट तरीके से समय पे रीपेमेंट कर रहे हैं तो एक टाइम के बाद आपको अच्छा खासा लोन एलिजिबिलिटी मिलता चला जाएगा। तो दोस्तों ये था छोटा सा अपडेट। अगर आप किसी भी सिचुएशन में हैं और आपको लोन की रिक्वायरमेंट है अभी, तो बस फ़ोन उठाइए, एप्लीकेशन को इंस्टॉल करिए, अपने आधार और पैन कार्ड को अपलोड करिए, इंस्ट्रक्शन को फॉलो करिए जो कि बहुत ही ज़्यादा आसान है, ईजी है। आप इन इंस्ट्रक्शन को फॉलो करके आपको विश्वास नहीं होगा, कुछ ही घंटों के अंदर में आप इंस्टेंटली लोन ले सकते हैं। सो, उम्मीद करता हूँ आपको सही और प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मैं यहाँ पे दे पाया हूँ। वीडियो अगर अच्छी लगी हो प्लीज़ लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। इस वीडियो से संबंधित किसी भी तरीके की क्वेरी हो आपके मन में, प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइएगा ताकि मैं आपके उन क्वेरीज को सॉल्व कर सकूं। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूं दोस्तों फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।